वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
मेनली आप लोगों की दिमाग की बत्ती हिला के रख देगा इसकी कैमरा क्वालिटी से। 200 मेगापिक्सल्स की मेन हाई रेजोल्यूशन वाला कैमरा सेंसर इस बार इस स्मार्टफोन के अंदर दिया जाएगा। खैर ये तो होश उड़ाने वाली बात है, क्या Redmi Note 11 के अंदर कभी हो सकता है? बिल्कुल जरूर दोस्तों, Redmi Note 10 के अंदर 108 मेगापिक्सल्स कैमरा सेंसर हमको देखने के लिए मिला है, तो कैजुअल सी बात है Redmi Note 11 Ultra या फिर Pro के अंदर हमको 200 मेगापिक्सल्स वाली कैमरा सेंसर मिल सकती है। ये सिर्फ और सिर्फ रूमर्स नहीं दोस्तों, लीक्स भी निकलकर सामने आ रही है बड़े बड़े ट्विस्टर के साथ। बाकी दो कैमरा इसमें मिल जाएगी जो कहा जा रहा है 18 प्लस 8 मेगा पिक्सल्स की होगी, जो depth sensor ultra wide angle camera कहा जा रहा है। Xiaomi जो हम जैसे लोग बड़े बड़े स्मार्टफोन को परचेस नहीं कर सकते, उन लोगों के लिए खास तौर पर Xiaomi brand बना हुआ है, स्पेशली redmi सीरीज की Note सीरीज का है तो गलत नहीं होगा। एग्जाम्पल के तौर देखोगे तो अपने बच्चे को अपने माँ जिसकी चाहत पूरा करने के लिए जी जान लगा देता है, वैसे ही खास तौर पर भारत के लोगों के लिए Xiaomi बड़े बड़े फीचर्स लाइक 108 MP camera, six G B RAM, eight G B RAM, Snapdragon के नए नए प्रोसेसर कम कीमत के ऊपर सबसे पहले हम लोगों को स्मार्टफोन लॉन्च कर देते हैं, जो अनबिलीवेबल अनएक्सपेक्टेड प्राइस के साथ। फॉर एग्जांपल की तौर देखोगे तो Redmi Note 10 सीरीज अभी ऑलरेडी लॉन्च हो गया है। जितना बढ़िया इसकी कैमरा क्वालिटी है, मेरे को पर्सनली सबसे ज़्यादा पसंद आ चुका है। क्या आपको कभी इस्तेमाल किए हो Redmi Note सीरीज या फिर कोई स्मार्टफोन? चैट सेक्शन में बता सकते हो। खैर ये तो हम लोगों की नीड की बात होगी, पर मेन एग्जैक्ट मुद्दे की अगर बात करें तो एक चीज़ ऐसा है जो Xiaomi Redmi Note सीरीज के अंदर कभी भी नहीं हुआ है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या चाह सकते हो? आप बैटल ग्राउंड जैसे गेम्स बड़े आसानी से खेल पाओ, बढ़िया बैटरी परफॉर्मेंस हो, अच्छी कैमरा हो, इन सबसे भी बढ़कर स्मूथर एक्सपीरियंस एवर हो। इसी को ध्यान में रखते हुए Redmi Note 11 के अंदर एक धांसू परफॉर्मेंस वाली स्मार्टफोन लॉन्च करने जा रहा है, जिसकी कीमत पच्चीस हजार के तक भी जा सकता है। यानी कि it's none other than Xiaomi Redmi Note 10 Pro और अल्ट्रा स्मार्टफोन। यहाँ पर सबसे बढ़िया बात डुअल एलईडी फ्लैश दी जाएगी और सबसे अच्छी बैटरी परफॉर्मेंस एवर होने वाली है, जो इतना ऑप्टिमाइजेशन के साथ ये स्मार्टफोन आएगा जो स्मार्टफोन बैटरी कंजप्शन है बहुत ही कम करने लग जाएगा। खैर इसको कैसे इन्होंने ऑप्टिमाइज कर कर लेकर आएंगे ये तो पता नहीं, पर आने वाले दिनों में हमको ज्यादा कुछ बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में मिल जाएगा। यहाँ पर रूमर्स के हिसाब से 5600 mAh की बैटरी परफॉर्मेंस कहा जा रहा है और इसको चार्ज करने के लिए 67 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग दी जाने वाली है। खैर इतना बढ़िया फ्यूचर और इसके अंदर मिल जाए तो मैं तो सबसे पहले ये स्मार्टफोन खरीद लूंगा। खैर सेल्फी कैमरा के बारे में अगर बात करें तो ज्यादा से ज्यादा Redmi के स्मार्टफोन के अंदर सिंगल कैमरा हमको सेल्फी मिलता था, पर इस बार डुअल कैमरा कहा जा रहा है जो 18 प्लस 2 मेगापिक्सल्स की हो सकती है। खैर कैमरा के मामले में Redmi के स्मार्टफोन के अंदर मेरे को कोई इश्यू नहीं है, थोड़ा थोड़ा कलर ज्यादा वगैरह करके दे देगा, पर मेरे को इतना ही ठीक ठाक है जो इतना कम कीमत के अंदर यह स्मार्टफोन आ जाएगा।
मेनली Redmi Note के अंदर काफ़ी सारे वेरिएंट्स इन्होंने निकाले थे, पर उनमें से 5G वेरिएंट सिर्फ एक ही निकाले थे। पर अब की बार जो होगा, जो Redmi Note lineup series जितने भी स्मार्टफोन आएंगे सारे के अंदर 5G डिफॉल्ट मिल जाएगा, क्योंकि सारे के अंदर एक ही प्रोसेसर यूज किया जाएगा जो डायमेंसिटी वाला 800, 800 वाला नया प्रोसेसर होगा। और कहा जा रहा है ये एच डी गेमिंग के अंदर 90 एफ पी एस तक भी जा सकता है। खैर गेमर के लिए तो ये स्मार्टफोन बढ़िया होगा और सेल्फी कैमरा लवर्स के लिए भी बढ़िया होने ही वाला है। यूएसबी टाइप सी पोर्ट दी जाएगी। मेनली ये स्मार्टफोन 6.8 इंचेस की full H D plus super AMOLED display के साथ आने वाला है, पर इस बार हम एक्सपेक्ट कर सकते हो अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर जो हायर वेरिएंट में मिल सकता है। स्क्रीन के प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 4 या फिर 5 के प्रोटेक्शन मिलने वाली है, जो बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर अवेलेबिलिटी की बात करें तो six G B RAM, eight G B RAM दो वेरिएंट के साथ स्मार्टफोन आएगा। One twenty eight G B internal storage default दोनों में भी मिल जाएगी। एक्सपेक्टेशन बढ़ जाता है, यानी कि एक्सपांडेबल करने की सुविधा दी जा सकती है अप टू 512 GB तक। Three point five M M audio jack, I R blaster सब कुछ Xiaomi के स्मार्टफोन लवर्स ये चाहते ही है। खैर दोस्तों, ये स्मार्टफोन के बारे में जानकर आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में बता सकते हो। बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद है तो जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स से दिखाने के लिए शेयर कर दीजिए। मैं मिलता हूं आपको और एक वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।